Hello everyone, welcome to NEET Mantra. Myself is Vikas Jangir. I have completed my MBBS from BRD Medical College Gorakhpur. तो आज हम यहाँ पर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अभ्यास करने वाले हैं, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आज जो आपका यहाँ पर इंट्रोडक्शन वाला पोर्शन है, मोनेरा से पहले वाला पोर्शन, उस पर हम यहाँ पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो आप ये जान लीजिए कि जो आपका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है ये आपका क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर टू है और यहाँ से आपके नीट एग्जाम में कितने सवाल आते हैं? यस सर, यहाँ से हमारा नीट एग्जाम में तीन से चार सवाल आते हैं। तो NEET 23 में आपके यहाँ से तीन से चार सवाल कम से कम आएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको टॉपिक वाइज सवाल करवाऊंगा। आज मैं आपको यहाँ पर इंट्रोडक्शन वाले सवाल करवाऊंगा, फिर अगली क्लास में आपको यहाँ पर मोनेरा के, फिर प्रोटिस्टा के, फिर फंजाई के, फिर वायरस, वायरोइड, लाइकेन के पांच पोर्शन में मैंने इस टॉपिक को डिवाइड किया है, इस चैप्टर को डिवाइड किया है। तो आपको साथ साथ मेरे क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है और मैंने यहाँ पर आपके लिए हर तरह के क्वेश्चन यहाँ पर क्या किए हैं, इंक्लूड कर लिए हैं। सिंपल क्वेश्चन भी आपको यहाँ पर मिलेंगे, स्टेटमेंट बेस्ड में मिलेंगे और आपको यहाँ पर मैच वाले सवाल भी मिलेंगे। जो असर्शन रीजन वाले सवाल हैं वो मैं पूरे चैप्टर के आपको एक साथ ही करवाऊंगा। तो यहाँ पर चलो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का जो आपका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है उस पर करते हैं हम अभ्यास। ये हमारी सीरीज का नाम है अभ्यास NEET 23। तो आपको यहाँ पर देखो हमारे जो ये यूट्यूब चैनल है इसको तो आप सब्सक्राइब कर ही लोगे, ओके। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ भी आपको इस सीरीज़ को शेयर करना है, इस हमारे यूट्यूब चैनल को शेयर करना है ताकि हम आपके लिए हाई यील्ड कंटेंट लाते रहें NEET 23 NEET 24 की प्रिपरेशन के लिए। तो चलो करते हैं स्टार्ट। पहला सवाल हमसे यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है? पहला सवाल कह रहा है कि who propose the binomial nomenclature system. जो आपका बाइनोमियल नोमेनक्लेचर सिस्टम है, जहाँ पर देखिए किसी भी ऑर्गेनिज्म का नाम दो नाम से मिलकर बना होता है, generic name plus specific epithet. ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने किया था प्रपोज, ये आपको बताना है मुझे। यहाँ पर देखो ऑप्शन आपके पास है, option A Whittaker, option B Mendel, option C यहाँ पर है Carolus Linnaeus and option D है ऑसवाल्ड टिपो। आपको आंसर कैसे करना है, आप या तो पेन और पेपर लेकर बैठ सकते हैं या फिर आपको देखो कमेंट में ऐसे आंसर करना है। पहले सवाल का आंसर क्या होगा यहाँ पर, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने प्रपोज किया था? बाइनोमियल नोमेनक्लेचर प्रपोज किया था कार्लोस लीनियस साहब ने। Option C is the correct answer. इसको आप याद भी कर सकते हो, आपको इसी तरह से आंसर करना है कमेंट में। अगला सवाल आपका ये रहा, five kingdom system of classification किसने किया था प्रपोज? बहुत ही ज़्यादा बेसिक सवाल है। 1969, 1969 में किसने भैया आपका five kingdom system of classification propose किया था? ये हमारे कौन थे? ये हमारे थे आर एच विटेकर साहब। अगला सवाल आपका ये रहा, सिंगल सेल यूकैरियोट को कहाँ रखा गया है? सिंगल सेल यूकैरियोट को कहाँ रखा गया है? देखो मोनेरा में तो हम सिर्फ प्रोकैरियोट को रखते हैं। तो यहाँ आपके लाइन दे रखी है NCERT में, काफ़ी अच्छी लाइन क्या है वो, all single cell eukaryote are place under kingdom Protista. बहुत ही ज़्यादा बेसिक सवाल आपका था ये। अगला सवाल ये रहा, which of the following is excluded in the Whittaker five kingdom system of classification. जो हमारे आर एच विटेकर साहब ने five kingdom system of classification दिया था, तो किसको उन्होंने इंक्लूड नहीं किया था, एक्सक्लूड किया था। देखो एल्गी तो आपका था, एल्गी को हमने प्लांटी में रखा था, यस सर। फंजाई के लिए अलग ही किंगडम यहाँ पर था, फंजाई और माइकोटा। बैक्टीरिया के लिए आपके मोनेरा था। तो किसको कोई जगह नहीं दी गई थी? वायरस को कोई जगह नहीं दी गई थी। वायरस के अलावा और भी हमारे पास कौन-कौन थे? वायरस, वायरोइड, लाइकेंस, प्रियोन्स, इनको कोई भी जगह नहीं दी गई थी आर एच विटेकर के five kingdom system of a classification में। Question number five, Aristotle classified the animal into two group, mark the correct one. Aristotle ने आपके देखो एनिमल को दो ग्रुप में क्लासीफाई किया था। तो उन्होंने कौन-कौन से ग्रुप में क्लासीफाई किया था? देखो जिनके पास रेड ब्लड सेल थी, जिनके पास आपकी रेड ब्लड सेल प्रेजेंट थी और जिनके पास एब्सेंट थी। जिनके पास प्रेजेंट थी उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं इनेमा, और जिनके पास नहीं थी वो एनेमा थे। तो इसके बेसिस पे उन्होंने एनिमल को दो में क्लासीफाई किया था। अगला सवाल, five kingdom system of classification जो कि आपके आर एच विटेकर साहब ने दिया था, क्लेमाइडोमोनास क्लोरेला को कहाँ रखा जाएगा? क्लेमाइडोमोनास क्लोरेला को कहाँ रखा जाएगा? देखो ये दोनों है तो एल्गी, ये बात हमें पता है, ये एल्गी है, एल्गी है तो ये क्या है हमारी, ये हमारी यूकैरियोट है। एल्गी होने के साथ साथ और ये क्या है आपके, एल्गी होने के साथ साथ ये हमारे क्लेमाइडोमोनास एंड क्लोरेला क्या होते हैं, ये हमारे होते हैं यूनिसेलुलर। और आपको ये बात पता है सारे के सारे यूनिसेलुलर यूकैरियोट को कहाँ रखते हैं, सारे के सारे यूनिसेलुलर यूकैरियोट को हम रखते हैं कहाँ पर, प्रोटिस्टा में। अगला सवाल, which structure is present in both prokaryotic and eukaryotic plant cell. आप मुझे बताइए जो आपके प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है वो कौन सी स्ट्रक्चर है? न्यूक्लियस आपके प्रोकैरियोट में नहीं होते हैं, क्लोरोप्लास्ट आपके प्रोकैरियोट में नहीं होंगे, माइटोकॉन्ड्रिया भी आपके प्रोकैरियोट में नहीं होंगे। तो जो आपकी सेल वॉल है ये आपके देखो बैक्टीरिया में मिलती है और प्लांट में मिलती है। तो सेल वॉल आपकी prokaryote and eukaryotic plant cell दोनों में होती है। Question number eight, which of the following is considered as neither prokaryote nor eukaryote. यहाँ पर कौन आपका है जिसे ना तो प्रोकैरियोट की तरह कंसिडर किया जाता है ना ही यूकैरियोट की तरह कंसिडर किया जाता है। मतलब आर एच विटेकर साहब के इनको क्या किया गया है, एक्सक्लूड किया गया है five kingdom system of classification से। कौन कौन मैंने बताए थे आपको, वायरस, वायरोइड, लाइकेन। तो जो आपका यहाँ पर बैक्टीरियोफाज है ये क्या है, ये हमारा वायरस है। तो वायरस को five kingdom system of classification में इंक्लूड नहीं किया था। मतलब वायरस आपका क्या है यहाँ पर, वायरस आपका यहाँ पर भाई ना तो प्रोकैरियोट है और ना ही यूकैरियोट है। अगला सवाल, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किस में एब्सेंट होती है? बहुत ज़्यादा बेसिक सवाल है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, सोचो हल्का सा सोचो बस, प्रोकैरियोट, प्रोकैरियोट में एब्सेंट होती है और कौन आपका यहाँ पर प्रोकैरियोट का एग्जाम्पल है? पेनिसिलियम फंजाई है, एग्रीगस भी फंजाई है, वॉल्वॉक्स आपका ग्रीन एल्गी होता है। नोस्टोक, नोस्टोक एनाबीना, नोस्टोक आपका ब्लू ग्रीन एल्गी है, याद करो हेटेरोसिस्ट, तो ये आपका प्रोकैरियोट है। और प्रोकैरियोट में हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या रहती है, प्रोकैरियोट में हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट रहती है।
अगला सवाल question number ten, which of the following is correct about the Aristotle साहब क्लासिफिकेशन। कौन सी बात हमारे यहाँ पर एरिस्टोटल साहब के क्लासिफिकेशन के बारे में बिल्कुल करेक्ट है? बताओ जल्दी से कौन सी बात अरिस्टोटल के क्लासिफिकेशन के बारे में करेक्ट है। मैं आपको यहाँ पर NCERT की थ्योरी रिवाइज करवा रहा हूँ क्वेश्चंस के थ्रू। वाज अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन बिल्कुल सही बात है। Classified plant into tree shrubs herbs ये भी सही बात है। एनिमल को दो ग्रुप में, जिनके पास रेड ब्लड सेल थी, जिनके पास नहीं थी, तो यहाँ पर सारी बातें सही हैं। अरिस्टोटल साहब का जो आपका क्लासिफिकेशन था उसके बारे में यहाँ पर सारी बातें सही हैं। अरिस्टोटल साहब ने क्या दिया था? Two kingdom system of classification आप इनका मान सकते हो, इन्होंने भी प्लांट और एनिमल में डिवाइड किया था। अगला सवाल आपका ये रहा, how many of the following are drawback of two kingdom system of classification. कौन कौन से आपके यहाँ पर two kingdom system of classification के ड्रॉबैक हैं, पढ़ते हैं चलो इन ध्यान से। This system did not distinguish between eukaryote and prokaryote, बिल्कुल सही बात है। इन्होंने देखो जो आपके प्लांट है, प्लांट में इन्होंने बैक्टीरिया को भी रख दिया था और यहाँ पर प्लांट में इन्होंने फंजाई को भी रख दिया था, प्लांट में इन्होंने प्लांट को भी रख दिया था, मतलब प्रोकैरियोट यूकैरियोट में कोई डिस्टिंग्विश नहीं था। यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर का भी कोई नहीं, देखो इन्होंने यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट को प्लांटी में रख दिया था, मतलब कि बैक्टीरिया को, और साथ ही इन्होंने जो फंजाई आपकी होती है मल्टीसेलुलर उसको भी प्लांट में रख दिया था। तो ये आपका यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में भी डिस्टिंग्विश नहीं करता है। तो ये दो बातें तो सही है हमारी। Distinguish between photosynthetic and non photosynthetic organism में गलत बात हो गई। यहाँ पर भी आएगा क्या नोट, जो आपके यहाँ पर two kingdom system of classification था ये फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक में डिस्टिंग्विश नहीं करता था, ठीक है। तो यहाँ पर नोट आना चाहिए था, तो ये गलत हो गया। तो यहाँ पर कितने ड्रॉबैक हैं? यहाँ पर सर हमारे दो ड्रॉबैक है, कौन कौन से? फर्स्ट एंड सेकंड वाला। ये लास्ट आपको समझ में आया होगा। जो आपका two kingdom system of classification है ये did not distinguish between photosynthetic and non photosynthetic organism. जैसे कि याद करो प्लांटी में इन्होंने प्लांट को भी रख दिया था जो कि फोटोसिंथेसिस करता था, और फंजाई को भी रख दिया था जो कि आपका फोटोसिंथेसिस नहीं करता है। तो यहाँ पर did not आना चाहिए था। तो ये हमारे दोनों क्या हुए, जो ये पहला है और दूसरा है, ये दोनों क्या हुए हमारे, ये दोनों ड्रॉबैक हैं, तीसरा वाला सही नहीं है। अगला सवाल, ये सवाल अच्छा है, यहाँ पर आप स्टार लगा सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो भाई। अगला सवाल आपका ये रहा, in five kingdom system of classification all prokaryote put into. Five kingdom system of classification में प्रोकैरियोट को कहाँ रखा गया था? प्रोकैरियोट के लिए सिर्फ एक ही किंगडम था, और क्या नाम था उस किंगडम का? उस किंगडम का नाम था मोनेरा। मोनेरा में कौन कौन आपके थे? मोनेरा में थे you bacteria, Archie bacteria, और इसके अलावा आपके ब्लू ग्रीन एल्गी, ये जितने भी आपके प्रोकैरियोट होते हैं सबको कहाँ रखा गया था? सबको रखा गया था किंगडम, किंगडम मोनेरा में। अगला सवाल, सेल वॉल आपके कहाँ पर एब्सेंट होती है? देखो प्लांट में आपकी सेल वॉल मिलती है, किसकी होती है? सेलुलोज की। और जो आपके फंजाई होती है, फंजाई में सेल वॉल आपकी काइटिन की होती है। और मोनेरा में आपकी होती है पेप्टिडोग्लाइकेन की, पेप्टिडोग्लाइकेन की यहाँ पर सेल वॉल होती है। एनिमेलिया में आपके सेल वॉल एब्सेंट रहती है। According to five kingdom system of classification, a organism lacks nuclear membrane can be put into, जिस ऑर्गेनिज्म के पास आपके यहाँ पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं, उनको कहाँ रखेंगे हम? उनको रखेंगे मोनेरा में। अगला सवाल, आपको यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Are pro, all prokaryote are classify into Monera kingdom, सही बात है ये बिल्कुल। Tissue level organisation present in the Protista, नहीं टिश्यू लेवल नहीं, प्रोटिस्टा में कौन होते हैं? प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर यूकैरियोट होते हैं और ये आपके टिश्यू लेवल नहीं सेलुलर लेवल था। All member of Monera are heterotrophic, ये गलत बात है, बहुत सारे बैक्टीरिया आपके ऑटोट्रोफिक भी होते हैं और जो आपकी ब्लू ग्रीन एल्गी है वो तो ऑटोट्रोफिक ही होती है, तो ये भी गलत बात हो गई। Unicellular organism classified only into the Monera, ये बात गलत है। यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट को रखा गया था मोनेरा में, लेकिन जो आपके यूनिसेलुलर यूकैरियोट होते हैं उनको कहाँ रखा गया था? प्रोटिस्टा में, तो ये बात भी गलत हो गई। यहाँ पर सही क्या हुआ हमारा? यहाँ पर सर हमारा सिर्फ ऑप्शन ए सही हुआ है। अगला सवाल, how many of the following were use as the classification criteria by R H Whittaker. R H Whittaker साहब ने आपके किस किस को क्लासिफिकेशन क्राइटेरिया की तरह किया था यूज? बताओ जल्दी से, किस किस को यहाँ पर क्लासिफिकेशन क्राइटेरिया की तरह किया गया था यूज, जल्दी से बताओ दिया बात मुझे। सेल स्ट्रक्चर को किया गया था, thallus organisation, mode of the nutrition, reproduction, phylogenetic relationship, one two three four five सभी को इंक्लूड किया गया था। अगला सवाल, how many of the following are excluded in the R H Whittaker system of classification. तो देखो आर एच विटेकर ने किस किस को इंक्लूड नहीं किया था, किस किस को एक्सक्लूड किया था, यहाँ पर लिख लेंगे हम सभी, virus, viroid, lichens, prions, mycorrhiza, ये सारे एग्जाम्पल आपको याद रहने चाहिए। Virus, viroid, lichen, prions, mycorrhiza, इनको जो हमारे आर एच विटेकर साहब हैं इन्होंने five kingdom system of classification include नहीं किया था। तो वायरस, ब्लू ग्रीन एल्गी को तो किया था, वायरोइड को भी भाई इन्होंने एक्सक्लूड किया था यहाँ पर, लाइकेंस को भी, और माइकोप्लाज्मा तो आपका मोनेरा में आता है। तो यहाँ पर one two three option A is the correct answer. तो ये हमारे सिंपल सिंपल से सवाल हो गए। अब मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर आया हूँ स्टेटमेंट बेस्ड वाले सवाल, तो जल्दी से करेंगे सभी स्टेटमेंट बेस्ड वाले सवालों को, ठीक है। ध्यान से यहाँ पर सवाल पढ़ने हैं पहले हमें।
सवाल को ध्यान से पढ़ना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। जो आप सोचते हो कि बायोलॉजी हमारी काफ़ी इजी आती है, तो ये बात देखो आपको अपने दिमाग से निकाल देनी है। बायोलॉजी आपका सिलेक्शन करवाएगी तो और ये हमारा फिफ्टी परसेंट भी, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा पोर्शन हमारा कवर करती है बायोलॉजी आपका, है ना, फिफ्टी परसेंट कवर कर रही है। क्वेश्चन नंबर एटीन से हम यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं स्टेटमेंट बेस्ड वाले सवाल की कौन सा करेक्ट है कौन सा इनकरेक्ट। तो इसके लिए आपको NCERT की हेडलाइन ध्यान से समझनी पड़ेगी और ध्यान से कब समझ में आएगी, जब NCERT को बिल्कुल ही क्रिस्टल क्लियर होकर पढ़ेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। तो यहाँ से मैं आपको करवाने जा रहा हूँ स्टेटमेंट बेस्ड सवाल। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान क्या रखना है कि हमें यहाँ पर हर लाइन को बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, बिल्कुल फोकस होकर। और NCERT से ही मैंने सारे सवाल लिए हैं तो आपको NCERT भी ध्यान से पढ़नी है। ओके, तो चलो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर how many statement are correct, कौन कौन से स्टेटमेंट आपके सही हैं। Since the dawn of the civilization there have been many attempt to classify living organism, ये बात बिल्कुल सही है क्या? यस सर, मुझे तो सही लग रही है। It was done instinctively using criteria that were scientific but born out of a need to use organism for और own use food shelter and clothing, ये सही है गलत है? ध्यान से पढ़ते हैं स्टेटमेंट को हम यहाँ पर। देखो जब हमने स्टार्टिंग में यूज किए थे वो आपके साइंटिफिक नहीं थे, है ना, लेकिन हमने क्लासीफाई क्यों किया? हमारी यूज के लिए, अपने खुद के यूज के लिए, फूड के लिए, शेल्टर के लिए, क्लोथिंग के लिए। तो ये क्या हो गया हमारे, गलत हो गया। स्टार्टिंग में जो क्राइटेरिया थे ये हमारे साइंटिफिक नहीं थे, तो ये सेकंड वाला इनकरेक्ट हो गया। Aristotle was the earliest to attempt a more scientific basis of the classification, बिल्कुल सही बात है। अरिस्टोटल साहब ने हमारे सबसे पहले साइंटिफिक बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन को अटेम्प्ट किया था। He use simple anatomical characters to classify plant into tree, shrubs and herb. इन्होंने एनाटॉमिकल नहीं, इन्होंने मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक को किया था यूज। तभी तो मैं आपसे कहता हूं कि आपको यहाँ पर NCERT की हर लाइन ध्यान से पढ़नी चाहिए। तो यहाँ पर क्या-क्या गलत हो गया? टू एंड फोर गलत हो गया, वन एंड थर्ड बिल्कुल सही है। किसी को दिक्कत हो तो मुझे कमेंट में बता सकता है। यहाँ पर वन एंड थर्ड बिल्कुल सही है, तो कितने स्टेटमेंट सही हैं? वन एंड थर्ड, यहाँ पर आपके दो स्टेटमेंट सही हैं। यस सर, यहाँ पर हमारे दो स्टेटमेंट सही हैं। अगला सवाल आपका ये रहा, how many statement are correct, कितने स्टेटमेंट आपको यहाँ पर सही लग रहे हैं? देखते हैं, जल्दी से पढ़ते हैं सवाल को। Aristotle was the earliest to attempt a more scientific basis of the classification, बिल्कुल सही बात है। He use simple morphological character, यहाँ पर ही सही कर दिया गया है। इन्होंने मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर का यूज किया था प्लांट को क्लासिफाई करने के लिए, ट्री, श्रब्स एंड हर्ब।
इन्होंने एनिमल को भी डिवाइड किया था दो ग्रुप में, जिनके पास रेड ब्लड सेल थी, जिनके पास नहीं थी, तो ये भी सही है। एनाटॉमिकल कैरेक्टर का यूज इन्होंने नहीं किया था, तो यहाँ पर वन सही, टू सही, थ्री सही, फोर गलत। कितने स्टेटमेंट सही है हमारे यहाँ पर? तीन सही है। कौन कौन से? वन टू का three. Option C is the correct answer. अगला सवाल आपका ये रहा, यहाँ पर आपको करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है, ध्यान से सवाल को पढ़कर। In Linnaeus time a two kingdom system of a classification with Plantae and Animalia kingdom was developed that include all plant and animal respectively. क्या ये हमें सही लग रहा है? यस सर, ये हमें बिल्कुल सही लग रहा है क्या? यस सर, बिल्कुल सही स्टेटमेंट हमारा है ये। अगला सवाल, this system did not distinguish between eukaryote and prokaryote. ये बात बिल्कुल सही है। टू किंगडम सिस्टम के ड्रॉबैक यहाँ पर बताए जा रहे हैं। जो आपका यहाँ पर टू किंगडम था, इन्होंने यूकैरियोट प्रोकैरियोट को अलग अलग नहीं किया था, इन्होंने यूनिसेलुलर मल्टी सेलुलर को भी अलग अलग नहीं किया था, इन्होंने फोटोसिंथेसिस और नॉन फोटोसिंथेसिस को भी अलग अलग नहीं किया था। इसको मैं सिंपली आपको बता सकता हूँ प्लांट किंगडम से। इन्होंने प्लांट में किस किस को रख दिया था? इन्होंने प्लांट में देखो फंजाई को रख दिया था, इन्होंने प्लांट में बैक्टीरिया को रख दिया था, इन्होंने प्लांट में एल्गी को रख दिया था। अब देखो फंजाई आपका क्या होता है? फंजाई आपका मल्टी सेलुलर होता है, बैक्टीरिया आपका यूनिसेलुलर होता है, एल्गी आपका यूनी मल्टी हो सकता है। फंजाई आपका हेटेरोट्रोफिक होता है, एल्गी आपका ऑटोट्रोफिक होता है, बैक्टीरिया आपका ऑटो हेटेरो दोनों हो सकता है। तो ये बात बिल्कुल सही है, option two B. Classification of organism into plant and animal was easily done and was easy to understand, but a large number of organism did not fall into the either of category. बिल्कुल सही बात ये भी। देखो प्लांट और एनिमल में जब दो ही किंगडम में डिवाइड करना है तो उन्होंने सेल वॉल को कैरेक्टरिस्टिक ले लिया था, लेकिन बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म थे जो कि ना तो आपके प्लांट में जा रहे थे ना ही एनिमल में जा रहे थे। जैसे कि आप याद करो क्या युगलिना, युगलिना के पास सेल वॉल नहीं है लेकिन वो फिर भी फोटोसिंथेसिस करता था, तो इसे कहाँ रखें, ये काफ़ी दिक्कत थी। इसीलिए देखो two kingdom system of classification use for long time was found inadequate. तो ये आपका भाई हमें लगने लगा कि हमें एक और सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन की ज़रूरत है, टू किंगडम हमारे लिए सफिशिएंट नहीं है। तो यहाँ पर सारे ही स्टेटमेंट सही हैं, all statement are correct. Yes sir, यहाँ पर हमारे सारे ही स्टेटमेंट सही हैं। ये सब हमने क्या बताया यहाँ पर, ये सब हमने बताया drawback of the two kingdom system of the classification. अगला सवाल, during a biological classification beside gross morphology a need was also felt for including other characteristic like, किस किस को यहाँ पर इंक्लूड करने की हमें नीड फील होने लगी भाई? सेल स्ट्रक्चर को, यस सर, प्रोकैरियोट है या यूकैरियोट, इसके बेसिस पर क्या बना, इसके बेसिस पर आपका बना मोनेरा जो कि हमारा प्रोकैरियोट होता है। Nature of the wall, nature of the wall भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है प्लांट में और आपके फंजाई में और बैक्टीरिया में, तीनों में अलग-अलग नेचर, अलग-अलग नेचर होते हैं सेल वॉल के। प्लांट में आपका सेलुलोज होगा, फंजाई में आपका काइटिन होगा और बैक्टीरिया में आपका पेप्टिडोग्लाइकेन होगा, नेगनेम वाला। मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखो जो फंजाई को हमने यहाँ पर प्लांट में रखा गया था, ये हेटेरोट्रॉफिक होने की वजह से हमें यहाँ पर एक अलग ही किंगडम बनाना पड़ा और उस किंगडम का नाम क्या था, उस किंगडम का नाम था फंजाई।
और देखो एनिमल और प्लांट, ये भी हमने मोड ऑफ द न्यूट्रिशन के बेस पर डिवाइड किए हैं। हैबिटेट, हैबिटेट को भी इंक्लूड किया गया। Mode of the method of the reproduction, evolutionary relationship, सभी को इंक्लूड किया गया था यहाँ पर। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के टाइम हमने देखो यहाँ पर और कैरेक्टर में क्या क्या इंक्लूड किया। Cell structure, nature of wall, mode of reproduction, habitat, method of reproduction and evolutionary relationship. अगला सवाल, सेलेक्ट दी करेक्ट स्टेटमेंट, थोड़ा बड़ा सवाल है। Classification system for living organism have hence undergone several changes over the time. बिल्कुल सही बात है ये। जो हमारे क्लासिफिकेशन सिस्टम थे ये समय समय पर इनमें बदलाव आते रहे हैं। पहले टू किंगडम था, फिर थ्री किंगडम आया, फिर फोर किंगडम आया, फिर फाइव किंगडम आया। हमें यहाँ पर टू किंगडम और फाइव किंगडम याद रखने होते हैं। Classification system for the living organism and remain constant. Classification system आपके कांस्टेंट नहीं रहे हैं, ये गलत हो गया। Plant and animal kingdom have been constant under all different system. Plant और एनिमल ये दो किंगडम हमारे हमेशा थे, स्टार्टिंग से ही थे और ये लास्ट तक रहे, ये बात भी सही है आपकी। ओनली प्लांट किंगडम नहीं, एनिमल भी तो रहा ना। देखो जो आपका बाइनोमियल था, जो आपका two kingdom system of classification था, उसमें क्या था? टू किंगडम में आपका प्लांट और एनिमल था, और जो आपका फाइव किंगडम है उसमें भी प्लांट एनिमल तो है ही ना, तो ये दोनों कांस्टेंट थे, तो ये भी गलत हो गया। सही क्या है? One and three, one and three आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। सवाल number twenty three, select the correct statement. आपको यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। सारी लाइनें मैं आपको NCERT की रिवाइज करवा दूंगा, लेकिन तरीका हमारा अलग है क्वेश्चन प्रैक्टिस के through. R H Whittaker in the 1969 propose a five kingdom system of classification. The kingdom defined were by him Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. बिल्कुल सही बात है ये। Main criteria for classification use by him cell structure, body organisation, mode of the nutrition, reproduction and the phylogenetic relationship. ये भी बात सही है। All prokaryote organism were group together under the kingdom Monera. और यूनिसेलुलर यूकैरियोट को कहाँ रखा गया था? इन्हें रखा गया था प्रोटिस्टा में। तो यहाँ पर क्या हुआ? सारी ही बातें सही हैं, ऑल स्टेटमेंट आर करेक्ट। अगला सवाल, सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। आपको यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पांच स्टेटमेंट है, थोड़ा छोटा दिख रहा होगा तो आंखों को ऐसे करो और देख लो। Kingdom Protista, question number twenty four क्या कह रहा है हमसे यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर 24 ध्यान से देखेंगे इसे हम बिल्कुल यहाँ पर। किंगडम प्रोटिस्टा है ब्राउट टुगेदर क्लेमाइडोमोनास क्लोरेला। बिल्कुल सही बात है, क्लेमाइडोमोनास क्लोरेला क्या है? ये आपके यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर एल्गी है, मतलब यूनिसेलुलर यूकैरियोट हैं। तो इन्हें कहाँ रखा जाएगा? इन्हें प्रोटिस्टा में रखा जाएगा, ठीक है। और देखो पैरामीशियम अमीबा के साथ इन्हें रखा गया।
जिन्हें पहले एनिमल किंगडम में रखा गया था। बिल्कुल सही बात है ये। जो हमारा किंगडम प्रोटिस्टा था, इसमें हमने क्या रखा था, इसमें जो भी आपके देखो, हमें ये नहीं देखना है कौन फोटोसिंथेसिस कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। जितने भी आपके यूनिसेलुलर यूकैरियोट थे सबको हमने कहाँ रख दिया था, प्रोटिस्टा में रख दिया था। तो ये बात बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट टू आपका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। It has put together organism which in earlier classification were place in different kingdom. सही बात है। जैसे कि आपके क्लेमाइडोमोनास क्लोराकोलम हमने पहले प्लांट में रख रखा था, पैरामीशियम अमीबा को हमने पहले एनिमल में रख रखा था, तो प्रोटिस्टा में हमने दोनों को साथ साथ रख दिया। Statement third, this happen because the criteria for classification change. ये बात ही बिल्कुल सही है। यहाँ पर हमने एक ही क्राइटेरिया को फॉलो किया, जब भी हमने प्रोटिस्टा में रखने की कोशिश की किसी को, तो हमने एक ही क्राइटेरिया को फॉलो किया, वो क्या था? प्रोटिस्टा वर्ड जब भी आपको सुनाई दे, आपको एक ही बात सुनाई देनी चाहिए, क्या? All unicellular eukaryote are placed under kingdom Protista. This kind of changes will take place in future to depending on the improvement in our understanding of the characteristic and evolutionary relationship. बिल्कुल सही बात है, बदलाव आते रहेंगे। दो के बाद आपका तीन आया, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। क्या पता आप में से ही कोई कभी six kingdom system of classification they they, seven kingdom system of classification they they. Six kingdom system of classification तो आ भी चुका है। Six kingdom system of classification किसने दिया है? कार्ल वूज ने। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने आपके जो मोनेरा हैं, मोनेरा को इन्होंने दो किंगडम में डिवाइड कर दिया है। किस किस में आपका, एक तो आपका you bacteria और एक आपका आर्ची बैक्टीरिया। ठीक है, तो आर्ची बैक्टीरिया आपका एक नया किंगडम उभर के आया है। तो ये आपका six kingdom system of classification है। Over time an attempt has been made to evolve a classification system which reflect not only morphologically, physiological reproducibility but also phylogenetic. सही बात है, फाइलोजेनिक को हमने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है इस समय में, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को। तो यहाँ पर सारी बातें सही हैं, कोई भी बात गलत नहीं है यहाँ पर, सारी ही बातें सही हैं आपकी। यहाँ पर जो नई बात आप याद रख सकते हो वो क्या याद रख सकते हो, six kingdom system of classification आपका कार्ल वूज साहब ने दिया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपका match list with the match list to, ये इंट्रोडक्शन में से आपका सवाल बनाया है मैंने, मैच द कॉलम वाला। तो जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होना चाहिए। सेल वॉल के बारे में है, मोनेरा की सेल वॉल क्या होती है। सबसे पहले हम यहाँ पर याद रखेंगे फंजाई की सेल वॉल क्या होती है, आपके काइटिन की होती है। सी में सेकंड कहाँ दे रखा है, सी में सेकंड आपका एक ही ऑप्शन में दे रखा है। ये क्या है आपका, सी में सेकंड आपका सिर्फ ऑप्शन बी में दे रखा है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट है। और भी मिला लेते हैं, मोनेरा, मोनेरा में जो आपके सेल वॉल होती है ये नॉन सेलुलोजिक होती है, पेप्टिडोग्लाइकेन की होती है।
प्रोटिस्टा में आपके देखो कुछ कुछ में प्रेजेंट होती है, कुछ कुछ में नहीं होती है। प्लांट में आपके सेलुलोज की होती है, तो ए में फर्स्ट, बी में ए में फर्स्ट, बी में फोर, सी में सेकंड एंड डी में third. Option B is the correct answer. तो इस तरह से मैंने आपको यहाँ पर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में इंट्रोडक्शन वाले सवाल करवा दिए हैं। पीडीएफ आपको इस Telegram चैनल पर मिल जाएगा। Telegram चैनल की लिंक मैंने आपको भाई यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है, ठीक है। तो आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लोगे, आपको ये पूरा पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा। अगली क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, अगली क्लास में हम यहाँ पर मोनेरा, मोनेरा पर सवाल करेंगे। इसके नोट्स मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, तो आपको क्या करना है, मोनेरा को रिवाइज कर लेना है अच्छे से। मोनेरा पर भी मैं आपको सभी तरह के सवाल करवाऊंगा, हर लाइन में आपको कवर करवाऊंगा, ठीक है। और आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है यहाँ पर, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप इस हमारे बेहतरीन से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करोगे, लाइक तो करोगे वीडियो को, 50 प्लस लाइक्स का टारगेट है। और हाँ, जो भी इम्प्रूवमेंट हो, अगर आपको कोई गलती लग रही हो यहाँ पर, तो आप उसकी, उसके बारे में कमेंट भी कर सकते हो। All the best, all the best for your bright future. पढ़ते रहो, NCERT ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और मैं आपको यहाँ पर NCERT बेस्ड सारे क्वेश्चन करवाता रहूँगा पूरी बायोलॉजी के। All the best for your bright future.